सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अपडेट्स की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम बात करने वाले हैं nato plus के बारे में। हाल ही में भारत ने nato plus में शामिल होने से इनकार कर दिया है, जिसमें विदेश मंत्री डॉक्टर S Jaishankar की तरफ से ये कहा गया है फ्रेंड्स कि भारत का नाटो में शामिल होने का कोई अभी इरादा नहीं है और यह सैन्य गठबंधन भारत के लिए उपयुक्त नहीं है। लेकिन अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि nato plus है क्या और भारत द्वारा इसमें शामिल होने से इनकार क्यों किया गया है। तो चलिए इसको हम यहाँ पे थोड़ा सा समझ लेते हैं। साथियों, नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जो कि बेसिकली एक मिलिट्री अलायंस है, जिसका गठन हुआ था 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, 1949 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स, जो कि बेल्जियम की कैपिटल है। शुरुआत में नाटो को सोवियत यूनियन को हराने के लिए बनाया गया था, जो कि काफ़ी हद तक सफल भी रहा। सोवियत यूनियन के विघटन के बाद कई सारे अलग-अलग देश बन गए और सोवियत यूनियन की जगह एक नया देश रूस निकलकर सामने आया। लेकिन अब नाटो चीन पर कंट्रोल करना चाहता है, अब उसका रुख एशिया की तरफ है और इसी वजह से वो भारत की ओर हाथ बढ़ा रहा है। देखिए, इसी साल मार्च महीने में इंडिया और अमेरिका के नाटो प्रतिनिधियों के बीच मीटिंग कंडक्ट हुई थी, जिसमें यूएस रिप्रेजेंटेटिव्स की तरफ से ये कहा गया था कि इंडिया से आगामी वार्ताओं के लिए नाटो के दरवाजे खुले हैं। साथ ही पिछले महीने एक यूएस हाउस पैनल की तरफ से ये कहा गया था कि भारत को अमेरिका से सहयोग बढ़ाने के लिए और चीन के खतरों से निपटने के लिए nato plus में शामिल होना चाहिए। साथियों, नाटो में नोट करिएगा, नाटो में 31 सदस्य देश हैं और nato plus इसी के विस्तार की तरह है, जिसमें 5 मेंबर कंट्री है। nato plus में जो सदस्य देश है वो है ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इसराइल, जापान और साउथ कोरिया। हालांकि इनमें से कोई भी अटलांटिक कंट्री नहीं है। नाटो सदस्य अनुच्छेद 5 के साथ जुड़े हुए हैं, जिनके हिसाब से अगर किसी भी नाटो कंट्री पर हमला होता है तो इसे सभी नाटो देश पर हमले के रूप में देखा जाता है और इस सिस्टम को कहा जाता है कलेक्टिव सिक्योरिटी। लेकिन बात करें nato plus की, तो इसके सदस्य देशों को किसी भी प्रकार की सुरक्षा प्राप्त नहीं है। इसके बजाय इन देशों को इंटेलिजेंस इनपुट्स, मोर वेपन्स और मिलिट्री कॉर्पोरेशन प्रोवाइड किए जाते हैं। तो यहाँ पे इन दोनों में आपको अंतर समझ में आ गया होगा। नाटो में जो सदस्य देश है, अगर उन पर कोई हमला करता है तो वो सभी नाटो देशों पर हमला माना जाता है। बट अगर यहाँ पे nato plus देशों पर कोई हमला करता है तो उसे वेपन्स प्रोवाइड किए जाते हैं, ना कि उसके लिए कोई अदर कंट्री खड़ी होती है। इन 5 nato plus कंट्री से अमेरिका के पहले ही बहुत खास और पुराने संबंध रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड अमेरिका के सबसे पुराने सहयोगियों में से एक है। इन दोनों ने अमेरिका के साथ विश्व युद्ध लड़े हैं। यहाँ तक कि ऑस्ट्रेलिया तो अमेरिका के द्वारा लड़े गए हर युद्ध में शामिल रहा है, चाहे फिर वह कोरिया या वियतनाम वार हो या फिर 1991 के खाड़ी युद्ध हो।
जापान और साउथ कोरिया अमेरिका के परमाणु प्रसार का हिस्सा है और इसराइल अमेरिका का क्लोजेस्ट पॉलिटिकल मिलिट्री एलाई है। लेकिन बात करें इंडिया की तो वो उन सबसे अलग है। पास्ट में इंडिया और अमेरिका के संबंध कुछ ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं। इन दोनों देशों के बीच दशकों से डिसबिलीफ, criticism और सैंक्शन से भरपूर संबंध थे। हालांकि इन रिश्तों में अब काफ़ी सुधार भी हुआ है और तब से अब तक दोनों देशों के बीच निकटता काफ़ी बढ़ गई है। लेकिन इसका मतलब यहाँ पे ये बिल्कुल नहीं निकलता है कि भारत अमेरिका के नेतृत्व वाले नाटो में सम्मिलित हो जाए। अगर भारत nato plus में शामिल होता है तो इससे भारत की स्ट्रेटजिक एटोनॉमी बाधित होगी। साथ ही इंडिया यूरोपीय देशों के करीब आ जाएगा, जिससे रसिया के साथ हमारे संबंध खराब हो जाएंगे। दूसरी ओर भारत की विदेश नीति स्ट्रेटजिक एटोनॉमी पर आधारित है। भारत के सभी देशों से अच्छे संबंध है, चाहे फिर अमेरिका हो, यूरोप हो या फिर रसिया हो। और यहाँ पे nato plus में नहीं जुड़ने का इंडिया का एक कारण ये भी है कि वेस्ट कंट्रीज चीन पर दबाव डालने के लिए भारत को एक रिसोर्स की तरह देखती है और इसीलिए भारत को इनसे दूरी बना के रखना चाहिए, क्योंकि नाटो अपने सहयोगियों का इस्तेमाल कर उन्हें अकेला छोड़ देता है। लेकिन यहाँ पे इसका मतलब ये भी नहीं निकलता है कि भारत को नाटो से अपने संवाद को ख़त्म कर लेना है, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं है फ्रेंड्स कि नाटो मनुष्य के द्वारा बनाया गया अभी तक का सबसे ताकतवर संगठन है और इसलिए नाटो के साथ बातचीत बनाए रखने में समझदारी है, ना कि उसमें शामिल होने में। ठीक है, इसके बारे में आपके क्या विचार है आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish all the very best, thank you so much.